देखिए, ये सब किसी फैक्टर उक्टर में वोटर वोट नहीं करता है। वोटर एक आम आदमी होता है, सामान्य आदमी होता है, वो क्या सोचेगा? और यदि उसको कोई कंफ्यूजन है तो मैं उनकी मदद कर देता हूं कि भ्रष्टाचार के तीन केंद्र, नरेंद्र, देवेंद्र और हितेंद्र, आपके दिमाग में यही होना चाहिए। जिस चुनाव में आपको बार बार ये रिपीट करना, अपने पड़ोसियों को बताना है और हर जगह बताना है कि भ्रष्टाचार के तीन केंद्र, नरेंद्र, देवेंद्र और हितेंद्र।
दोस्तों नमस्कार। चुनाव की करवट, चुनावी ऊंट किस करवट बैठेगा इसका अंदाजा कोई नहीं लगा सकता है, क्योंकि जब तक पार्टियां अपने पत्ते नहीं खोल दे और अंत में मतदार राजा जब तक अपना वोट नहीं डाल दे तब तक ये द्वंद्व छटने वाला नहीं है। लेकिन फिलहाल हम बात कर रहे हैं, फिलहाल अभी तो नॉमिनेशन में दो दिन बाकी है और लगातार एक के बाद एक दिवाली के पहले ही बम जो है वो बड़ा फटाके फूट रहे हैं, तो हम उसकी बात कर रहे हैं। कई सालों बाद ऐसा मामला सामने आ रहा है कि नालासोपारा से कांग्रेस ने अपना उम्मीदवार दिया है। कांग्रेस के उम्मीदवार संदीप पांडे के नाम का अनाउंसमेंट हो चुका है और नालासोपारा से अधिकृत तौर पर महाविकास आघाड़ी के प्रत्याशी के तौर पर संदीप पांडे, जो कि कई सालों पहले स्थानिक लेवल पर vasai विरार से रह चुके हैं, लेकिन पिछले पिछले बीच के कई सालों में यहाँ नहीं थे, लेकिन उनको उन्होंने दिया है। अगर आपने हमारा वीडियो, हमारा चैनल देखा होगा तो करीब एक डेढ़ महीने पहले हमने संदीप पांडे का एक इंटरव्यू चलाया था। उन्होंने उनसे यहाँ के क्या मुद्दे हैं और उन्होंने इच्छुक उम्मीदवार होने की तब इच्छा जताई थी, तब हमने वो वीडियो लगाया था। और आज वो घड़ी आई कि उनको संदीप पांडे को कांग्रेस पार्टी ने अपना अधिकृत प्रत्याशी बनाया है। हमारे साथ इस समय कांग्रेस पार्टी के जिला महासचिव रवि भूषण जी है। इस पूरे मामले पर चर्चा करते हैं। अभी पहली बार हुआ होगा कि vasai और नालासोपारा इस तरह की दो सीटें, जो अहम दो सीटें हैं, जहां कांग्रेस सीधे मुकाबले में जा रही है, तो काफ़ी बड़ा ये मुकाबला है। नालासोपारा का गणित इस इस समय काफ़ी दिलचस्प हो चुका है, क्योंकि नालासोपारा में राजन नाइक भारतीय जनता पार्टी, उन्होंने अपना नॉमिनेशन फाइल कर दिया है। बहुजन विकास आघाड़ी से क्षितिज ठाकुर कल अपना नॉमिनेशन फाइल करने वाले हैं। साथ ही साथ एक नाम धनंजय गावड़े, वो भी अपना नॉमिनेशन फाइल करने वाले अपक्ष। और महाविकास आघाड़ी किसको देगा, ये लोगों में चर्चा था। पहले नाम पंकज देशमुख का भी सामने आ रहा था, कुछ और नाम भी निकल के आ रहे थे, लेकिन अंततः मोहर लगी है संदीप संदीप पांडे के नाम पर। अब संदीप पांडे जो इन तीनों दूसरे कैंडिडेट से अलग है, वो इसलिए अलग है कि वो उत्तर भारतीय चेहरा है और कहीं ना कहीं नालासोपारा में जो उत्तर भारतीय वोट बैंक है, तो कितना असर इस बार कांग्रेस का रहेगा, एक बड़ा सवाल है। मुलाकात करते हैं। रवि जी नमस्कार।
नमस्कार यूसुफ भाई, आपके हाँ
रवि जी आपको बहुत बहुत बधाई। आपकी पार्टी इस समय काफ़ी उत्साहित लग रही है, क्योंकि जिस तरह से अपने कैंडिडेट एक के बाद एक उतार रही है तो कहीं ना कहीं कांग्रेस जो है इस समय काफ़ी मजबूत बनकर चुनाव में उतर रही है। क्या परिणाम होंगे वो बात की बात है, लेकिन चुनाव में जाने के लिए मजबूती से अपना पैर पसार रही है ऐसा दिखाई दे रहा है।
बिल्कुल सही बात बोला। कांग्रेस पार्टी जो काम कर रही है तो लोगों को मालूम होना चाहिए कि ये 2024 की कांग्रेस पार्टी है, ये कोई सामान्य कांग्रेस पार्टी नहीं है। ये वो कांग्रेस पार्टी है जो संविधान के लिए लड़ती है और एग्जैक्टली कांग्रेस पार्टी उसी तरीके से काम कर रही है। आप देखिए कितना ज्यादा मीडिया का दबाव पड़ा, कितने तरह के प्रपंच किए गए, हर तरह नेशनल लेवल पे और स्थानीय लेवल पे प्रपंच किए गए, लेकिन कांग्रेस पार्टी ने कितनी सिक्रेसी मेंटेन करते हुए, आप लोग भी परेशान थे कि कब विजय पाटिल जी का कब होगा, कब कौन नालासोपारा से कौन लड़ेगा, कितनी सिक्रेसी और डिसिप्लिन मेंटेन करते हुए कांग्रेस पार्टी ने एक के बाद एक धुरंधर और धुआंधार उम्मीदवार उतारते जा रही है। विजय पाटिल जी को जब उतारा गया उसी दिन से मैंने बोला कि हम लोगों की, vasai विरार के लोगों की दिवाली, कांग्रेसियों की दिवाली और बाकी लोगों की दिवाली जो संविधान विश्वास रखते शुरू हो गई। आज फिर दूसरा धमाका हो गया। संदीप पांडे जी नालासोपारा से उतर गए, उत्तर भारतीय चेहरा होने के नाते अब हमारे लिए एक दूसरी बड़ा धमाका है। हमारी दिवाली बिल्कुल धमाकेदार शुरुआत की है। मैं कांग्रेस को, के आला कमान को, राहुल गांधी जी को, सोनिया गांधी जी को, नाना पटोले साहब को, सभी का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा और संदीप पांडे जी को बोलना चाहूँगा कि आप नालासोपारा के रग रग से आप वाकिफ हैं, आप नालासोपारा में आपने अपनी शुरुआती दिन देखे हैं और संदीप पांडे जी एक ऐसे नेता हैं जो कहने के लिए नेता नहीं, वो सड़क के नेता है। आप उनके पास कोई समस्या लेके जाइएगा तो कल आता हूं और बाद में आता हूं, ऐसा बात नहीं है। ऑन द स्पॉट समस्या का समाधान करने वाला एक नायक का नाम है संदीप पांडे।
कांग्रेस पार्टी इस समय नाना पटोले जी कांग्रेस पार्टी को लीड कर रहे हैं और अध्यक्ष है और काफ़ी उनके ए, उनकी सोच यहाँ झलक रही है कि जिस तरह से एक स्थानिक आगरी को उन्होंने उतारा और उस दूसरा उत्तर भारतीय, तो क्या ये वोटों में वोट बैंक में सेंधमारी है? इस बार कांग्रेस कुछ अच्छा करेगी?
देखिए, वोट में सेंधमारी की बात बिल्कुल नहीं मैं इसे मानूंगा, क्योंकि सबको मालूम है, जैसे विजय पाटिल साहब ने भी कहा कि वसई कांग्रेस की थी और कांग्रेस की फिर से होगी, तो विजय पाटिल साहब ने पूरे शिद्दत के साथ कहा है और इसके कारण आप देख सकते हो कि एक सीट मिलना मुश्किल होता था कांग्रेस पार्टी को, आज कांग्रेस पार्टी को दो सीट मिल चुका है। वसई से भी हम लड़ रहे हैं और नालासोपारा से भी लड़ रहे हैं और ऊपर वाले चाहेंगे जितने भी संविधान प्रेमी है, भारत प्रेमी है, हिंदुस्तान प्रेमी है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में है, भाई भाई के सिद्धांत पर चलने वाले लोग हैं, जितने भी मेरे उत्तर भारतीय लोग हैं, उनके बीच एक उत्साह का माहौल चल रहा है, फटाके बज रहे हैं हर जगह पे। एक ऐसा लग रहा है इतने दिनों के बाद एक उत्तर भारतीय का मजबूत, दमदार, संघर्षशील और काम करने वाला नेता संदीप पांडे दिया गया है। उत्तर भारतीय की का जो वोट है, उत्तर भारतीय का कितना अपमान किया भाजपा ने, आपको तो मालूम ही है। और बहुजन विकास आघाड़ी की यदि बात करें तो उत्तर भारतीय के वोट को अपनी बपौती समझती थी, तो उत्तर भारतीय के वोटों का सम्मान जो किया है, उत्तर भारतीय की सोच का सम्मान कांग्रेस पार्टी ने जिस तरह से किया है, हम सारे उत्तर भारतीय बहुत ज्यादा खुश हैं और कांग्रेस का बार बार हम धन्यवाद करेंगे। और इस बार नालासोपारा में एक उत्तर भारतीय उभर के आएगा और उम्मीद करते हैं कि जनता भी संदीप पांडे जी के साथ खड़ी होगी। और आप भूल जाइए कि नालासोपारा में अब तक क्या होते आया था, इस बार नालासोपारा का अंधकार दूर होगा और एक नया सवेरा उठे उगेगा।
रवि भूषण जी, आप बताइए कि क्या फैक्टर चलेगा, किस तरह से वोटर जो है इस बार वोट करेगा?
देखिए, ये सब किसी फैक्टर उक्टर में वोटर वोट नहीं करता है। वोटर एक आम आदमी होता है, सामान्य आदमी होता है, वो क्या सोचेगा? और यदि उसको कोई कंफ्यूजन है तो मैं उनकी मदद कर देता हूं कि भ्रष्टाचार के तीन केंद्र, नरेंद्र, देवेंद्र और हितेंद्र, आपके दिमाग में यही होना चाहिए। जिस चुनाव में आपको बार बार ये रिपीट करना, अपने पड़ोसियों को बताना है और हर जगह बताना है कि भ्रष्टाचार के तीन केंद्र, नरेंद्र, देवेंद्र और हितेंद्र, और आपको खुद पता चल जाएगा कि मुझे इन सबको वोट नहीं देना है। और जब इन सबको वोट नहीं देना है तो ऐसी पार्टी को वोट देना है जो संविधान के लिए लड़ती हो, ऐसी पार्टी के लिए वोट देना जो सेकुलरिज्म पे लड़ती हो, ऐसी पार्टी के लिए वोट देना जो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई आपस में है, भाई भाई, उसके मुद्दे पे लड़े। अब नरेंद्र जी क्यों, नरेंद्र क्यों बोला मैंने? भाई इलेक्ट्रल बॉन्ड लगा के आप बिल्कुल ऑर्गेनाइज क्राइम करते हो, हाँ, वोट के बदले चंदा दो धंधा दो की नीति करते हो नरेंद्र नरेंद्र मोदी, तो आपको क्या हम बोलेंगे, भ्रष्टाचारी नहीं बोलेंगे? और देवेंद्र फडणवीस जी बैलगाड़ी भर के आप ले जाते हो, कागज के बहुत बड़ा घोटाला पकड़ लिए हैं एनसीपी का अजित पवार साहब का, फिर उसके बाद उनके साथ मिलकर आप सरकार बना लेते हो, तो आप भी देवेंद्र, आप भी तो भ्रष्टाचारी हुए। और इधर हितेंद्र जी भ्रष्टाचार के, तो आप आपके यहाँ पूरी तरह से महल ही भ्रष्टाचार का दस दस ज्यादा अनधिकृत बांधकाम हुए हैं। आप सीएजी ऑडिट कराते हो, बाकी जगह का यहाँ का भी करा के देख लेते, सब निकल आएगा। आपने तो सेटलमेंट करके एक रोका हुआ, नहीं तो कल कोई इंक्वायरी होगी पूरी तरह से ये फंस जाएंगे कि किस तरह के क्या क्या घोटाले किए हैं। इनकी तो मजबूरी होती है ना, इनसे तो कभी कोई ये नहीं मांगने जाता है कि तुम मेरे सरकार में समर्थन दोगे क्या। जाते हो बाहर में, मैं तीन सीट के साथ आपके साथ समर्थन दे दूंगा, बाहर से समर्थन करते हो। तो जनता को यही सोचना है कि भ्रष्टाचार के तीन केंद्र, नरेंद्र, देवेंद्र और हितेंद्र, और यही सोच के कांग्रेस पार्टी का बटन दबाना है, पंजे छाप का बटन दबाना है। धन्यवाद दोस्तों। उगेगा।
आप अपनी बात में उत्तर भारतीय पर काफी जोर दे रहे हैं और उत्तर भारतीय पर जोर देना भी इसलिए चाहिए कि जिस तरह से जिस तरह से यहाँ उत्तर भारतीय की जनसंख्या है और पिछले 25 सालों में जो सबसे ग्रोइंग, हमारे विधायक hitendrathakur खुद कहते हैं कि सबसे एशिया में सबसे ग्रोइंग जनसंख्या वाला ये क्षेत्र है नालासोपारा। ऐसे में उत्तर भारतीय चेहरा आया है, लेकिन जो विचारधारा की जो एक दूरी होती है, जैसे भाजपा का जो पारंपरिक वोट वोट बैंक है या और किसी पार्टी का, उससे आप उत्तर भारतीय होने के नाते ये किस तरह से समन्वय बिठाकर उनको अपने पक्ष में क्यों कैसे ले पाएंगे और कितना दम दिखा पाएंगे?
देखिए, सबसे पहली बात तो है कि मैंने उत्तर भारतीय शब्द पे इसलिए ज़्यादा जोर दिया कि हम सारे उत्तर भारतीय महाराष्ट्र को और मुंबई को अपनी कर्म भूमि मानते हैं। जन्मभूमि वो होती है जहां आप जन्म लेते हो। हम भी खुद को यहाँ का भूमिपुत्र मानते हैं। यदि कोई यहाँ का जन्मभूमि पुत्र हो सकता है तो हम कर्म भूमि पुत्र हैं। हम अपनी माँ मानते हैं इस महाराष्ट्र को, की जमीन को, और हम जो भी यहाँ पे करेंगे पूरे तन मन से करेंगे, पूरी ईमानदारी के साथ करेंगे, महाराष्ट्र की सेवा करेंगे, नाला सोपारा की तस्वीर बदलेंगे। नाला सोपारा का हर छोटा बड़ा उत्तर भारतीय मराठी मानुष सब कोई कांग्रेस को वोट देगा। और इसलिए वोट देगा कि कांग्रेस एक ऐसी विचारधारा है जिसमें लाल बहादुर शास्त्री जैसे ईमानदार लोग हुए, जवाहरलाल नेहरू जैसे लोग हुए, सरदार पटेल जैसे लोग हुए। कांग्रेस की विचारधारा को बचाना बहुत जरूरी है। आप सोच के देखिए, जब आप कांग्रेस की विचारधारा के साथ खड़े होते हो तो आपको अपने आप में कितना सम्मान और गौरवान्वित महसूस होता है।
अब आखिरी सवाल, यहाँ जब से विजय पाटिल जी के नाम का ऐलान हुआ कल, उसके बाद से कहीं ना कहीं घटक दल जो है, महाविकास आघाड़ी के घटक दल, उनमें एक असंतोष दिखाई दे रहा है। कोई यहाँ पे ऐसा भी सामने अभी तक बातें चल रही है, सूत्रों के हवाले से खबर आई है कि विनायक निकम जी है वो भी अपना पर्चा अपक्ष के तौर पर भरने वाले हैं। हालांकि वो भरेंगे नहीं भरेंगे वो बात की बात है, लेकिन दूसरी बात, एक साथ में वसई के बाद नालासोपारा में भी इसी तरह से कांग्रेस के खाते में सीट जाने का असर महाविकास आघाड़ी के अपने रिश्तों पर कितना पड़ेगा वो था।
मैं इसमें दो बात बोलना चाहूंगा कि vasai विरार में सेटलमेंट की राजनीति का अंत हो चुका है। ये जो कहा जाता था ना कि विरार में कोई ऐसा है जो कुछ भी सेटलमेंट कर लेगा और किसी को भी सेटलमेंट कर लेगा, ये एक बातें कई दिनों की बातें हो चुकी है। वो सेटलमेंट का युग खत्म हो चुका है। vasai विरार नालासोपारा नायगांव के लोगों को ये बात बिल्कुल तरह समझ लेना चाहिए। नाना पटोले साहब ने पूरी जिम्मेदारी ली है कि कांग्रेस का पूरे महाराष्ट्र में अच्छा उद्धव होगा, उदय होगा, और कांग्रेस का उदय की जिम्मेदारी जिस तरह से नाना पटोले साहब ने ली है वो कर रहे हैं। राहुल गांधी जी जिस तरह से मेहनत कर रहे हैं, हम सभी कांग्रेसी दिन रात मेहनत करेंगे। और यहाँ का जो समीकरण है और जो ऐसे वैसे और छुटभैया नेता को जो जानबूझ के खड़ा करके वोट काटने की जो जिम्मेदारी, वोट काटने की जो उनको ड्यूटी दी जा रही है, क्योंकि वो लोग किसी के पेरोल पे हैं, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहूंगा, लेकिन आज तक आपने क्या किया यहाँ की जनता को मालूम है। पच्चीस साल का जो अंधकार खत्म हो रहा है, एक तरफ हमारे पास आगरी स्थानीय भूमिपुत्र है और दूसरी तरफ हमारे पास उत्तर भारतीय है, क्योंकि उत्तर भारतीय का भी बहुत महत्वपूर्ण योगदान रहा है महाराष्ट्र के निर्माण में, vasai विरार के निर्माण में। तो बिल्कुल बहुत ही अच्छा संतुलन कायम किया है, मतलब कि जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है। अद्भुत ये निर्णय है और अब पता चलेगा जो अभी तक जनता के वोट को अपनी बपौती समझ के रखे थे, अब आपको थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा, अब आपको भी गली गली में घूमना पड़ेगा साहब, अब आपको थोड़े पसीने बहाने पड़ेंगे। नालासोपारा और विरार के, के जो हैं महानुभाव, उनके लिए संदेश है।
तो हमने ये बात की रवि भूषण जी से, युवा है, काफ़ी जोश दिखाई दे रहा है इनकी बातों में, और हो भी क्यों ना, सालों बाद ऐसी नौबत आई है जब कांग्रेस पार्टी ने इस vasai विरार और vasai नालासोपारा के ऊपर अपना ध्यान आकर्षित करते हुए एक नहीं बल्कि दो जगह अपने कैंडिडेट खड़े किए और इस तरह से टारगेट किया है कि एक तरफ जहां स्थानिक आगरी स्थानिक भूमिपुत्र को टिकट दिया है, तो वहीं दूसरी तरफ उत्तर भारतीय जो कि ताकत है नालासोपारा उत्तर भारतीय वोट बैंक बहुत बड़ा है। तो अब देखते हैं ये चीज़ें आने वाले दिनों में कितना इफेक्ट करती है, कितना फैक्टर चलता है। हमने ये पहले भी कहा और मेरे हर वीडियो में मैं यही कह रहा हूं कि जब तक चुनाव का परिणाम नहीं जाता है, हर एक उम्मीदवार हमारे लिए विधायक है। जब चुनाव परिणाम आ जाएगा तब जो विधायक होंगे वो विधायक उनको सब जनता उनको मानेगी, लेकिन उसके पहले जो समीकरण दिखाई दे रहे हैं वो इस समय समीकरण एकदम रोमांचक हो चुके हैं। यहाँ लड़ाई अभी हम अभी तक सोच रहे कि तीन तरफा लड़ाई होगी, लेकिन यहाँ तीन तरफा भी नहीं, लड़ाई चार तरफा होने वाली है। कहीं ना कहीं बहुत टफ मुकाबले इस विधानसभा चुनाव में देखने को मिलेंगे। फिलहाल के लिए हम रुकते हैं, आगे की पल पल की अपडेट के लिए हम आपको आपके साथ बने रहेंगे। हमारे साथ चैनल पर बने रहिए, आपकी राय हमें कमेंट में दीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।
हमारे चैनल SaifNewsLive पर अपने व्यापार और सेवा से संबंधित विज्ञापन प्रसारण हेतु दिए गए मोबाइल नंबर पर संपर्क करें।